आम के बगीचे में टहलने गई युवती के सांथ हुआ दुसकरम प्रांट पुर्थाना चेत्र के रोसना उपी चेत्र अंतरगत प्रीत नगर गाउं में 19 वर्ची युवती के सांथ हुई दुसकरम का मामला सामने आया उक्त गाउं की 19 वर्ची युवती ने रोसना उपी में लिखेत आविदन दे कर मामला दर्ज कराया है रोसना उपी में दिये गए आविदन के अनुसार युवती ने कहा है कि गोरीपुर सीस्टूल अनिवासी परंपति यादाओ के 25 वर्ची पुत्र नंद कुमार यादाओ और फुराजू पर दुसकर्म करने का आरोप लगाया है युवती ने कहा कि बुद्वार की सुभई लगवक साड़ी 6 वजे घर के समीब आम के बगीचे में टहलने गई थी इसी वीच उक्त युवक मेरे समीब आकर जोड़ जबनंकर मुझे मकई खेत गहसीटते हुए ले गटना की जानकारी मिलते ही परीजन पीड़ता को लेकर रोसना ओपी पहुचे रोसना ओपी में लिखेत आविदन देकर मामला दर्ज कराया इस संबंद में रोसना ओपी प्रभारी नमनीत कुमान नवन से पूस्तास पर उन्होंने बताया कि पीड़ता द्वारा घटना को लेकर लिखिताविदन दिया गया है पीड़ता को पूच्तास के लिए महिला थाना कठिहार भेजा गया है मामला दर्स का रांगी की कारवाही की जा रही है वही पीड़ता के परीजनों ने पुलिस प्रसांसन से नियाई की गुहार लगाई है हम सुब अगया थे टहनने के लिए घर का पास में ही बगीचा है और वहां से बाप्ची हो रहे थे हैं उसके बाद विलरका आया और मीचे से पकड़ के ने साथ इसका नाम है नंद उमार यादव